हेलो गाइस, बेटा आज के सेशन में सिर्फ तीन क्वेश्चन करने वाले, तीनों क्वेश्चन बढ़िया है बेटा, डिफिकल्ट नहीं है बट अच्छे इंटरेस्टिंग। इसमें से एक क्वेश्चन पूछने के चांसेस अच्छे खासे हाई होते हैं, तो बेटा प्लीज थोड़ा सेशन में अच्छे से ध्यान देना और समझना। पहले देखो क्वेश्चन नंबर वन, थोड़ा बहुत तो ये आप खुद से कर पाओगे, ठीक है। तो क्या दिया हुआ है, triangle A B C and D B C are two isosceles triangles on the same base B C. तो बेसिकली आपको ये चीज़ दिया गया है कि ये और ये इक्वल है और ये और ये इक्वल है, ठीक है। फिर on the same base B C and the vertices A and D are extended on the same side B C. चलो ठीक है, आपने बी सी के ऊपर एक्सटेंड किया, पी पे इंटरसेक्ट हुआ। If A D is intersect, A D is extended to intersect B C at P, show that A B D और ए सी डी कॉन्ग्रुएंट है। पहला तो बहुत ईजी है, ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट करना है, आप ट्रिपल एस से कर सकते हो। चलो ठीक है, नेक्स्ट चीज़ क्या है, ए बी पी और ए सी पी आपको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। थोड़ा दिमाग लगाओ, पहले जो आप लोगों ने किया था उसका सी पी सी टी ले लेना या C P, C P C T S, तो आपका ये और ये इक्वल आ जाएगा। फिर आप लोग ये ट्राइंगल को और ये ट्राइंगल को आप कॉन्ग्रुएंट बता पाओगे। कैसे कॉन्ग्रुएंट बताओगे बेटा आप लोग, ऐसे ऐसे बता दोगे, ठीक है। कुछ बच्चे लोग सोचेंगे सर वो बताने की जरूरत ही क्या थी, हम लोग ये वाला एंगल is equal to ये वाला एंगल ले लिए होते, फिर हम कॉन्ग्रुएंट बोल दिए होते ए एस एस से। बेटा A S S congruency condition नहीं होती ना, इसे ध्यान रखो। चलो सेकंड वाला भी आप लोग कर पाओगे। फिर A P bisects angle A as well as angle D, तो देखो अब ये ए पी जो था, ये, ये वाला ट्राइंगल और आपका ये वाला ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हो चुका था। तो देखो आपका ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल आ जाएगा सी पी सी टी से। और फिर बाद में क्या है बेटा, ये ए, ये एंगल डी के लेना आपको एक्चुअल में ये वाला और ये वाला ट्राइंगल अगर लोगे तो हो जाएगा। कैसे सर, देखो आप लोगों का ये ये और ये इक्वल रहेगा, तो उसका आंसर ये वन एट्टी माइनस जो भी और ये वन एट्टी माइनस जो भी वो आ जाएगा। तो कुछ समझ नहीं रहा, रुक जाएगा, मैं आपको हिंट दे रहा हूँ जिससे आप सॉल्व कर सको। फिर A P is perpendicular bisector of B C, वो भी आपका सी पी सी टी से आ जाएगा। बेसिकली आपको ये सिर्फ दो चीज़ें आपको कॉन्ग्रुएंट करने के बाद में ये सब चीज़ें आपको सी पी सी टी के नियरली हेल्प के थ्रू आपके आना शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो गाइस प्लीज़ एक बार ये क्वेश्चन को खुद से ट्राई करो। बट अगर ये क्वेश्चन आपका हो गया ना तो फायदा क्या है, जो आपका एक्स्ट्रा क्वेश्चन मैं कराऊँगा आगे के सेशंस में, उसमें वो कॉन्फिडेंस अच्छा खासा रहेगा, ठीक है। चलो पॉज करो इसको और एक बार ट्राई कर लो सॉल्व करने का। चलो अब हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करना को शुरू करते हैं। I hope कई सारे बच्चों का इसका पहले ही हो गया हो।
A B C D P, A B C D P. बेटा मुझे गिवन क्या था, पहले तो मुझे क्या था आइसोसेलेस ट्रायंगल, इसमें A B equals to A C है, दूसरा था D B equals to D C है, ठीक है। और मुझे क्या था, कुछ भी नहीं और दिया वैसा। टू प्रूफ में चार चीज़ें थी, पहले थी A B D A C D, A B D A C D, ठीक है, ये पहली चीज़ थी। दूसरी थी ए बी पी और ए सी पी थी ना, हाँ ए बी पी और A C P, A B P A C P. तीसरा क्या था, A P bisects angle A as well as angle D. तो बेटा मैं तो मैथमेटिक्स लिख रहा हूँ, B A D equal to C A D करना है एक तो मुझे, angle B A D equal to angle C A D, ठीक है, ये थर्ड चीज़ है, उसका ही फोर्थ सब पार्ट भी मैंने वो इसी को मैं सॉरी सो सॉरी ये देखिए ये इसको मैं फोर्थ सब पार्ट से बना रहा हूँ। एंगल डी मतलब बी डी पी और सी डी पी, या फिर चलो फोर्थ लिखता हूँ, angle B D P equal to angle C D P. Fourth sub part में क्या प्रूफ करना है मुझे, A D is perpendicular bisector of B C. देखो बेटा मजा आ रहा है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब क्या होता है बेटा, आपका परपेंडिकुलर होना चाहिए। पहले तो इन्हें angle A P B equals to angle A P C equals to 90, आपको एक ये प्रूफ करना है, और दूसरा आपको क्या प्रूफ करने का है, बाइसेक्टर भी, यानी B P equals to P C. कई सारी चीजें अपने को प्रूफ करनी है, फटफट हो जाएगा, कोई इशू नहीं आएगा। देखो सबसे पहले अपन लोग क्या करते हैं, पहली चीज प्रूफ करते हैं, सोल्यूशन देखिए, in triangle A B D and A C D, ये दो ट्राइंगल्स की बात कर रहे हैं, तो A B equal to A C मुझे गिवन है, A B equal to A C, sir ये मेरा गिवन है, B D equals to C D भी मुझे गिवन है, और A D equals to A D मेरा कॉमन है। बेटा ये जैसे ही हुआ, मेरे को नाम दिया हुआ तो मगजमारी इसकी हुई नहीं, triangle A B D congruent हो गया ट्राइंगल ए सी डी से बाय ट्रिपल एस, ठीक है। तो कहीं देखो मेरा ट्रिपल एस से ये तो आ चुका है, सॉरी कहाँ गया मेरा, ये आ चुका है। अब देखो अगर ये दोनों ट्राइंगल्स मेरे कॉन्ग्रुएंट हुए हैं तो डोंट you think मेरा ये एंगल और ये एंगल इक्वल हो जाएगा। तो मैं वो वाला प्रूफ करता हूँ, देखो एंगल बी ए डी और एंगल सी ए डी को इक्वल प्रूफ करना शुरू कर रहा हूँ मैं, which implies angle B A D equals to angle C A D हो गया मेरा सी पी सी टी से, तो मेरा ये भी प्रूव हो गया। अब बेटा वैसे सी पी सी टी से अगर मेरा ये एंगल और ये एंगल इक्वल होता है, इन दोनों का भी के लिए मैं एक्स एक्स मान लेता हूँ, ठीक है ना।
Angle B D A, angle B D A equals to angle C D A, ये भी मेरे सी पी सी टी से हुआ है, ठीक है। अब मैंने लिखा let angle B D A B equals to X, तो इम्प्लाइज एंगल सी डी ए भी मेरा एक्स हो गया है। अब गाइस देखो ये एंगल अगर मेरा एक्स है, ये भी एंगल मेरा एक्स है। अब देखो ये इसमें लीनियर पेयर एक्सियम लगाने के कारण मेरा ये एंगल बी डी पी कितना हो जाएगा, वन एट्टी माइनस एक्स हो जाएगा। मैं वो लिख रहा हूँ यहाँ पे, implies angle B D P मेरा वन एट्टी माइनस एक्स हो जाएगा। ये क्या है, लीनियर पेयर एक्सियम के कारण। और वैसे ही एंगल सी डी पी भी मेरा वन एट्टी माइनस एक्स हो जाएगा, सेम लीनियर पेयर एक्सियम के कारण। अब देखो क्या इसे कारण मेरा angle B D P equals to angle C D P हो जाएगा, एंगल बी डी पी और एंगल सी डी पी दोनों के दोनों इक्वल आ गए, तो मेरा ये भी प्रूफ हो गया है, ठीक है ना। बस ये हटा देता हूँ, फाइन, ये हो गया अपना कुछ। अब देखो अब मैं कौन सा ये वाला प्रूफ कर रहा हूं मैं, उसके पहले अब ट्राइंगल ए बी पी करना है मुझे और A C P in triangle A B P and triangle A C P. देखो अपना A B equal to A C पता है, A P equal to A P पता है, और ये वाला एंगल इक्वल टू ये वाला एंगल मैंने यहाँ पे थर्ड वाले में प्रूफ किया था, तो उसको मुझे कोई ना कोई इक्वेशन मार्क करनी पड़ेगी ना, तो मैंने इसको अभी के लिए इक्वेशन नंबर वन मार्क कर लिया है। तो अब देखो क्या लिखना शुरू किया मैंने, A B equals to A C, तो ये तो गिवन है, A P equals to A P मेरा कॉमन है, और एंगल क्या था बेटा वो I think B A P है ना, बी ए पी और C A P, angle B A P equals to angle C A P from one है मेरा, ये जैसे हुआ implies triangle A B P congruent हो गया ट्राइंगल ए सी पी से बाय एस ए एस। देखो एस एस से इजीली प्रूफ हो गया, कॉन्ग्रुएंसी की मेच्योरिटी बढ़ चुकी है आपकी, तो ये भी हो गया। अब बेटा अब मुझे ये लेंथ और ये लेंथ तो इक्वल बताना इजी है, कैसे बताऊंगा, ये सी पी सी टी से बता दूंगा मैं। B P equal to C P, देखो implies B P equal to C P, C P C T, तो देखो मेरा ये प्रूफ हो गया। अब ये एंगल इक्वल्स टू ये एंगल इक्वल्स टू 90 बताना है मुझे। तो अब गाइस देखो क्या एंगल ए पी बी और एंगल ए पी सी मेरे इक्वल होंगे, Implies angle A P B equals to angle A P C हो जाएगा ये भी सी पी सी टी से मेरे। अब देखो ये दोनों एंगल्स इक्वल है, angle A P B plus angle A P C मेरा 180 डिग्री भी होने वाला है क्योंकि स्ट्रेट लाइन था लीनियर पेयर एक्सियम कारण। अब देखो दोनों इक्वल है और दोनों का सम 180 है, तो क्या इसका मतलब ये हो गया angle A P B angle A P C जो इक्वल थे दोनों दोनों 90 डिग्री के बराबर हो जाएंगे। खुद सोचो ना, ये कुछ ए एंगल है, ये भी ए एंगल है, दोनों का सम 180 है, मतलब ईच 90 डिग्री हो रहा है मेरा। तो मेरा ये वाली चीज़ भी प्रूफ हो गई। देखा, देखो बढ़िया क्वेश्चन। एक और बार बताऊँ स्टार्टिंग से आपको, आपको ये पहला वाला तो ट्रिपल एस से प्रूफ बहुत ईजीली हो जाता है आपका। उसके सीपीसीटी आपका ये इक्वल्स टू ये करोगे आप लोग तो आपका ये वाला हो जाएगा। दूसरा सीपीसीटी में बेटा आपका ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आप इक्वल लेते हो, एक्स एक्स मान लो, फिर लीनियर पेयर लगा दो तो ये एंगल और ये angle 180 minus x, 180 minus x आता है, तो वो दोनों भी इक्वल हो जाते हैं मेरे, तो उसका आंसर मेरा ये, ये वाला भी प्रूव हो गया। अब जैसे हुआ मुझे ये वाला ट्राइंगल को कॉन्ग्रुएंट करने का था, तो मैं बोलूँगा सर ये और ये मुझे इक्वल पता है, ये तो मेरा कॉमन था ही, और सर ये एंगल और ये एंगल अब भी आपने प्रूफ किया, तो वो दोनों ट्राइंगल को जैसे ही करोगे आपका वापस से ऐसे ऐसे कॉन्ग्रुएंट हुआ। सीपीसीटी से आपका सर बीपी एक सेकंड और सीपी इक्वल आ जाएगा, और यहाँ का एंगल पी और यहाँ का एंगल पी भी इक्वल आ जाएगा, जिसका सम मेरा 180 है, तो ईच 90 हो जाएगा। तो चार मार्क का क्वेश्चन है बेटा, पूछता है बेटा ये, ठीक है। चलो एक काम करो, पहले ये इतना आपको दिखा रहा हूँ, फिर आपको आगे, और आगे दिखाऊंगा। कोशिश है कि आप लोग को पूरा पूरा खुद से कीजिएगा, तो करो इसको पॉज और इसको कर लो सॉल्व। चलिए अब आगे का दिखा रहा हूँ ये, यस, यहाँ पे अब आप पॉज करके इसको भी सॉल्व कर लीजिए आगे का। चलिए गाइस, ये वाला हो गया हमारा क्वेश्चन। अब next nice a little better question, sorry question number 3, मुझे बहुत पसंद है वाला क्वेश्चन नंबर 3। अब देखिए, two sides A B B C and median A M of one triangle A B C are respectively equal to sides P Q, Q R and median P N of triangle P Q R. आपको फिगर दिया हुआ है, फिगर नहीं भी दिया तो आप बना सकते थे। तो पहले तो मैं फिगर बना देता हूँ, ठीक है ना। दो ट्राइंगल्स दिए हुए मुझे। इस क्वेश्चन को वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है ना। A B C P Q R और यहाँ पे कोई मीडियन है, मीडियन मतलब पता है ना, ये और ये इक्वल हो जाएगा, ए एम है शायद और ये पी एन था if I am not wrong, ठीक है। अपने को क्या क्या दिया हुआ है, two side A B B C A M और पी एन, ठीक है। अब देखो मेरा ए बी दिया हुआ है इक्वल पी क्यू से, ठीक है, बी सी दिया हुआ इक्वल क्यू आर से और मीडियन ए एम दिया है मीडियन पी एन से, ठीक है ना। तो वो नीचे आया तो वैसा करने की जगह पर मैं छोड़ रहा हूँ उस चीज़ को, ये हो गया। तो मैं पहले गिवन लिख देता हूँ। मुझे गिवन में क्या आता है, A B equals to P Q, ठीक है। दूसरा मुझे आता है B C equals to Q R, एक पता था मुझे A D N A M, sorry A M, sorry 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 A M equals to P N, इतना मुझे पहले से पता है। साथ ही साथ में एक छोटी सी और चीज़ मुझे क्या पता है बेटा, ये ए एम मीडियन था तो B M equals to M C पता है मुझे, और Q N equals to N R भी मुझे पता है। अब देखिए मेरा टू प्रूफ क्या क्या है। पहला A B M P Q N, बेटा एग्जाम में आपको देगा नहीं वो ए बी एम और पी क्यू एन, आपको डायरेक्टली क्या देगा बताऊंगा मैं। A B M congruent to triangle P Q N, और दूसरा है I think A B C P Q R, yes, triangle A B C congruent to triangle P Q R. आपको जब एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ना, ये दिया हुआ ही नहीं रहेगा, आपको डायरेक्टली ए बी सी और पी क्यू आर को ही कॉन्ग्रुएंट करना पड़ेगा, वैसा वाला। क्यों? क्योंकि वो करने के लिए आपको पिछला वाले को प्रूफ करना जरूरी होता है, इसको देता ही नहीं है। देखो बेटा क्वेश्चन बहुत ईजी है वाला, अगर आप देखो ना एक बार बस आपको रैंडम भी समझा रहा हूँ मैं। अपन पहले ये ए बी एम और पी क्यू एन के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। सर देखिए ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट मेरा इक्वल है, ठीक है। सर ये वाला लेंथ या लेंथ इक्वल है, चलो वो भी ठीक है। अब बेटा या तो मुझे ये वाला एंगल इक्वल टू ये वाला एंगल करना पड़ेगा, या ये वाली साइड और ये वाली साइड। अब एंगल से बारे में कुछ दिया नहीं है, आइसोसेलेस आइसोसेलेस है भी नहीं, कुछ दिमाग लगाओ। तो अब ये देख, देखिए बेटा आपका ये पूरा बी सी और पूरा क्यू आर आपका इक्वल है, कैसे गिवन था, तो हाफ ऑफ बी सी और हाफ ऑफ क्यू आर भी इक्वल हो जाएगा। तो देखो B C equal to Q R अगर है तो अब चलो हाफ ऑफ बी सी की जगह बी सी को मैं टू टाइम्स बी एम लिख सकता हूँ, एम मिड पॉइंट था तो टू टाइम्स बी एम, और ये क्यू आर को टू टाइम्स क्यू एन लिख के ये काटा काटा तो मेरा B M equals to Q N भी आ जाएगा, तो मेरा ए बी एम और पी क्यू एन कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, समझा। चलो गाइस जिनको समझ गए एक बार पॉज कर लो और आप लोग इसको एटलीस्ट फर्स्ट सब पार्ट को ट्राई करो सॉल्व करने का, ठीक है। सोल्यूशन देखिए, मुझे देखिए पहले तो मैं बी एम और क्यू एन को इक्वल करके दिखा रहा हूँ। वो क्यों कर रहा हूँ बेटा मैं इक्वल, क्योंकि मुझे पता है वो ट्राइंगल्स में मुझे जरूरत पड़ने वाली है। तो देखिए मैंने क्या लिखा, B C equal to Q R, मुझे ये चीज़ गिवन है। अब बी सी को मैं टू टाइम्स बी एम लिख रहा हूँ और क्यू आर को मैं टू टाइम्स क्यू एन लिख रहा हूँ। अब ऐसा क्यों लिख पाया कि मेरे M and N are mid points, M and N are mid points. देखो जिसको नहीं समझ रहा है ऐसा कैसे हो रहा है बेटा, अगर ये मिड पॉइंट है, ये मान लो टेन सेंटीमीटर था बेसिकली, तो ये फाइव हो जाएगा मेरा, तो टू टाइम्स फाइव करूँगा तो मेरा टेन आ जाएगा ना, वही चीज़ मैंने किया है बेटा, ठीक है ना।
अब देखिए ये हो गया मेरा टू टू कटा मेरा, तो B M equals to Q N मेरा हो गया। ये बहुत काम की चीज़ है, ये इक्वेशन नंबर वन हो गया। अब मेरा in triangle A B M, in triangle A B M and triangle P Q N, बेटा देखिए मुझे A B equals to P Q मुझे गिवन था, ठीक है। मुझे ए एम इक्वल्स टू, देखिए मीडियन था ए एम और पी एन, पी एन भी मुझे गिवन था, और B M equals to Q N मैंने प्रूफ कर लिया था वन में। तो देखिए triangle A B M congruent होगा मेरा ट्राइंगल पी क्यू एन से बाय ट्रिपल एस। देखिए ये दोनों ट्राइंगल सारे कॉन्ग्रुएंट हो गए बाय ट्रिपल एस। अब देखो बेटा, अब नेक्स्ट सब पार्ट जो है ना उसमें मुझे ये इस चीज़ की ज़रूरत ही नहीं पड़ने वाली है। अब मुझे पूरे का जो दोनों ट्राइंगल को कॉन्ग्रुएंट करना है बस। देखो अब उसके लिए क्या है, आपका एंगल बी और एंगल क्यू इक्वल बताना पड़ेगा। कैसे? अरे ये देखो ये जो ट्राइंगल्स है ना अपने, वो दोनों कॉन्ग्रुएंट, तो सीपीसीटी से ये एंगल और ये एंगल इक्वल हो जाएगा ना। अब वो बड़े दोनों ट्राइंगल्स एस ए एस से कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, ठीक है। तो गाइस आप लोग फटाक से ये वाला सेकंड सब पार्ट को भी ट्राई कर लीजिएगा। जिनको नहीं समझा सेकंड सब पार्ट कोई टेंशन मत हो, पहले आप फर्स्ट सब पार्ट कर लो, ठीक है। सेकंड सब पार्ट मैं करा दूंगा, जिनको समझ गया ग्रेट, सॉल्व कर लो आप लोग सेकंड सब पार्ट। देखिए ये हो गया, तो इम्प्लाइज यहाँ का एंगल बी यहाँ के एंगल क्यू के बराबर हो गया मेरा सी पी सी टी, ये मेरा इक्वेशन नंबर टू। देखो ये वन था इसलिए मैं नीचे वाले को टू मार्क किया है। अब मैं A B C triangle, in triangle A B C and triangle P Q R की बात करने वाला हूँ, ठीक है ना। In triangle A B C and triangle P Q R. अब देखो A B equals to P Q भी मुझे गिवन था, B C equals to Q R भी मुझे गिवन था, स्टार्टिंग में गिवन था, ठीक है ना। और ये angle B equals to angle Q मेरा फ्रॉम टू आया था। देखो triangle A B C congruent to triangle P Q R हो गया मेरा एस ए एस से, यही मुझे प्रूफ करना था, हो गया। अब बेटा जो मैं आपको स्टार्टिंग में हुआ था ना, आपको जब एग्जाम में आएगा ना क्वेश्चन तब आपको ये पक्का से दिया हुआ नहीं रहेगा, आपको सिर्फ इतना दिया हुआ रहेगा। तब आपको पहले समझना पड़ेगा कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल पहले मुझे इक्वल करके दिखाना पड़ेगा। कैसे करेंगे वो, ये छोटू ट्रायंगल और ये छोटू ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट करके, कैसे, ट्रिपल एस से। उसके लिए क्या अपने को B C equals to Q R, तो twice B M equals to twice Q N है, B M equals to Q N करना पड़ेगा। वो पूरा कॉन्ग्रुएंसी होने के बाद में ये एंगल और ये एंगल मेरे इक्वल आने वाले हैं, समझा। और फिर बड़े दोनों ट्रायंगल्स मेरे एस एस से कॉन्ग्रुएंट होने वाले हैं, समझा। चलो फटाक से जिन लोगों का ये नहीं आया था सेकंड सब पार्ट, बोलो सेकंड सब पार्ट को भी सॉल्व कर लो, ठीक है। यहाँ करो पॉज और इसको भी सॉल्व कर लो। फिर अपन लास्ट क्वेश्चन देखते हैं एनसीईआरटी का आज का।
अब गाइस लास्ट क्वेश्चन ना, आप लोगों ने प्रॉपर्टी एक्चुअल में एट स्टैंडर्ड पढ़ी है, क्वाड्रिलेटरल फिगर्स, अपना क्वाड्रिलेटरल चैप्टर था एक, अंडरस्टैंडिंग क्वाड्रिलेटरल करके उसको भी, उसमें एक फिगर होता था काइट, ये वाला फिगर देखिए, example number 7, A B is a line segment, P and Q are points on the opposite sides of A B such that each of them is equidistant from A and B. ये ना देखो, ये P A और B से इक्विडिस्टेंट है और Q भी A और B से इक्विडिस्टेंट है। या थोड़े काइट बन रही है अपनी, चलो ठीक है। आपको क्या शो करना है, so that P Q is perpendicular bisector of A B. Sir ये जो है पी क्यू वो इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, मतलब मुझे ये लेंथ और ये लेंथ इक्वल बतानी है और साथ ही साथ में मुझे ये एंगल और ये एंगल इक्वल बतानी है। अब देखो अपन लोग अलग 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 थॉट्स पहले यहाँ पे देते हैं, हम लोग साथ में देते हैं, ठीक है। देखो पहले अपन लोग ये सोच सकते हैं, सर ये देखो ये ट्राइंगल को और ये ट्राइंगल को कॉन्ग्रुएंट कर देता हूँ सीपीसीटी से, ये एंगल, अच्छा ये लेंथ ये लेंथ इक्वल हो जाएगी, ये एक्स ये x, x plus x two x equal to one eighty, तो एक्स यानी नाइन्टी, उससे हो जाएगा। चलो ठीक है, तो ये दोनों ट्राइंगल को कॉन्ग्रुएंट करने की कोशिश करते हैं अभी। देखो सर, सर ये इक्वल टू ये, सर ये कॉमन, और क्या आइसोसेलेस ट्राइंगल सर, ये एंगल इक्वल टू ये एंगल, हो गए दोनों ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट। बेटा ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट नहीं हुए तो क्यों बेटा, वो ए एस एस हो गया ना, A S S congruency condition नहीं है। ठीक है ठीक है सर, नीचे का कर लेते हैं, तुम नीचे के दोनों भी करें कोशिश करोगे तो नहीं होगा। देखो तुमने ये चीज सही पकड़ी कि तुमको ये ए पी सी ट्राइंगल और B P C triangle, sorry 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 B P C triangle को कॉन्ग्रुएंट करना है, पर तुम जिस तरीके से कर रहे हो वो गलत है। आपको पहले ये एंगल और ये एंगल इक्वल बताने पड़ेंगे। सर वो कैसे बताएंगे बेटा, कुछ नहीं, अपन ए पी क्यू और बी पी क्यू को पहले कॉन्ग्रुएंट ट्रिपल एस से बता देंगे, उसके सी पी सी टी से अपना ये और ये इक्वल हो जाएगा। अब जैसे ही वो इक्वल होगा ये एंगल और ये एंगल, फिर अपन लोग ये दोनों छोटू ट्राइंगल्स को, ये वाले ट्राइंगल और ये ट्राइंगल को ऐसे ऐसे कॉन्ग्रुएंट कर लेंगे। समझा? जिनको समझ गया है, फ्रैंक सजेशन है मेरा, ट्राई कर लो। और बेटा ये वाला ना अपने को सर्कल चैप्टर में भी काम में आने वाला है नाइन्थ में, टेंथ स्टैंडर्ड में अपन लोग वापस से इसको काम लेंगे सर्कल चैप्टर में, ठीक है। टेंथ स्टैंडर्ड सर्कल तो बहुत छोटा सा है, ठीक है। एक बार काम करो, गिवन टू प्रूफ सब कुछ आप लोग खुद से करने की कोशिश कर लो बेटा। चलो हमें क्या दिया हुआ था, ये कोई ए बी लाइन सेगमेंट है, ये पी है, ये क्यू है, ठीक है। मुझे ये प्रूफ करना था कि ये इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कुछ तो भी है, वो दिया है क्या, यहाँ पे सी दिया हुआ है, चलो ठीक है। तो गिवन देखो, मैंने गिवन लिख दिया, आ, P A equals to P B और क्या है Q A equals to Q B. To proof मेरे को क्या था, पी क्यू ए बी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, मतलब A C equals to C B तो प्रूफ करना ही है, और मुझे साथ ही साथ में P C A equals to angle P C B को 90 करना है। सोल्यूशन देखो, पहले मुझे ये एंगल और ये एंगल को इक्वल लाने के लिए ए पी क्यू और बी पी क्यू को कॉन्ग्रुएंट बताना पड़ेगा। सोल्यूशन देखिए, in triangle A P Q and triangle B P Q, ठीक है, क्या हो रहा है sir, A P equals to B P given, A Q equals to B Q क्या given, and P Q equals to P Q क्या कॉमन। तो मेरे दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो गए, triangle A P Q congruent to triangle B P Q by triple S. ये जैसे ही हुआ मेरा ये एंगल और ये एंगल इक्वल आ गया, implies angle A P Q equals to angle B P Q C P C T से, मेरा इक्वेशन 1 हो गया। अब ट्रायंगल ए पी सी और B P C, in triangle A P C and triangle B P C क्या है बेटा, A P equals to B P given है मुझे, P C equals to P C क्या है ये बेटा कॉमन है, और angle A P C equals to angle B P C. बेटा देखो ये ए पी क्यू और बी पी क्यू था, उसका ये आर्म को छोटा कर दिया मतलब ए पी सी और बी पी सी हो गया, कोई बड़ी बात नहीं है। फ्रॉम 1 आ गया, from 1 implies triangle A P C congruent हो गया मेरा ट्राइंगल बी पी सी से बाय एस ए एस हो गया। अब जैसे ही ये हो गया सी पी सी टी से देखो ए सी और ए सी बी इक्वल आ गया, ए सी और बी सी इक्वल आ गया मेरे, implies A C equals to B C, C P C T, एक तो ये हो गया। दूसरा बेटा मेरा पी सी ए और पी सी बी एंगल्स भी इक्वल आ गए, हाँ angle P C A equals to angle P C B, ये भी सी पी सी टी से आ गए। इन दोनों का sum P C A plus P C B का सम मेरा 180 डिग्री था लीनियर पैराक्सियम के कारण, तो देखो अब ये 180 था और ये दोनों इक्वल थे, तो इम्प्लाइज मेरा angle P C A equals to angle P C B जो है दोनों दोनों 90 डिग्री के बराबर हो जाएगा। तो देखो मेरा ये तो प्रूफ हो ही गया कि दोनों इक्वल थे और दोनों के दोनों 90 डिग्री के बराबर थे, मेरा ये चीज़ भी प्रूफ हो गया, खत्म। तब क्या हो गया, हेंस प्रूफ, खत्म। अच्छा था बेटा क्वेश्चन है बेटा, ये क्वेश्चन अच्छे से करना आपको सर्कल्स में काम में आने वाला है, ठीक है ना। चलो पॉज करो इसको और सॉल्व कर लो। अब गाइस हम लोग नेक्स्ट सेशन में कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ तक के मैं आपके पहले 3 एक्सरसाइज ट्रायंगल की खत्म होती है कॉन्ग्रुएंसी की। चलिए बाय गाइस।